बिना मेहनत वज़न घटाने के लिए चार tips. Hello friends, आज हम ऐसे चार तरीके के बारे में बताने वाले हैं जिनको अपनाकर आप बिना मेहनत किए आसानी से अपना वज़न कम कर सकते हैं। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि लोग वज़न तो कम करना चाहते हैं, लेकिन वो मेहनत नहीं करना चाहते और ना ही डाइट फॉलो कर पाते हैं। ऐसे में अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो कुछ ऐसे तरीके अपना सकते हैं जो कि काफ़ी आसान हो और जिनको अपनाने से आपका वज़न भी आसानी से कम हो जाए। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने बढ़े हुए वज़न से परेशान हैं और बिना मेहनत के अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाले हैं जिनको अपनाकर आप आसानी से अपना वज़न कम कर सकते हैं और अपने आप को फिट और हेल्दी बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि वो तरीके कौन-कौन से हैं और आप उनको कैसे अपना सकते हैं। पहला, कुछ भी खाने से पहले पानी पिए। दोस्तों, हमारे शरीर के लिए पानी सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसलिए हमें रोज़ाना कम से कम तीन से चार लीटर पानी ज़रूर पीना चाहिए। जबकि देखा जाता है कि ज़्यादातर लोग पूरे दिन में काफ़ी कम पानी पीते हैं और इसी वजह से उनको ज़्यादा भूख लगती है और वो ज़्यादा खाना खा लेते हैं। इसलिए अगर आप रोज़ाना अच्छी मात्रा में पानी पियेंगे तो आपको कम भूख लगेगी, जिससे आप खाना कम खाएँगे और साथ ही पानी हमारे शरीर के सारे टॉक्सिन्स को बाहर भी निकालता है और शरीर में फैट इकट्ठा होने नहीं देता है। इसलिए कोशिश करें कि रोज सुबह उठकर सबसे पहले आप खाली पेट कम से कम एक लीटर पानी पिए। इसके अलावा आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जब भी आपको भूख लगे या आप कुछ खाने वाले हो तो आप उससे पहले थोड़ा पानी पी ले। ऐसा करने से ना सिर्फ आपका पेट भरा रहेगा बल्कि आप खाना भी कम खाएँगे और आपको बार-बार भूख भी नहीं लगेगी। इसके अलावा आप खाने में भी ऐसी चीजें ज्यादा खा सकते हैं जिनमें पानी की मात्रा ज्यादा होती है, जैसे कि आप खाने में सूप, जूस या फिर ग्रीन टी ले सकते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि पतला होने के लिए आपको दिन में कम से कम दो बार ग्रीन टी जरूर लेनी चाहिए, क्योंकि ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि हमारे शरीर के सभी टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में मदद करते हैं और इससे काफी सारे न्यूट्रिशंस भी मिलते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए फायदेमंद होते हैं। इंडिया में ज़्यादातर लोग ब्लैक टी लेना पसंद करते हैं, लेकिन ब्लैक टी से ज़्यादा ग्रीन टी हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि इसमें कैफीन काफ़ी कम होता है। अगर हम सुबह खाली पेट इसे रोज़ाना लें तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि सुबह सुबह हमारे शरीर का डाइजेस्टिव सिस्टम काफ़ी अच्छा होता है और उस समय ग्रीन टी लेने से ये हमारे शरीर के मेटाबॉलिज्म रेट को भी बढ़ाएगी और पूरे दिन में हम जो भी खाएँगे उसे भी आसानी से पचाने में मदद करेगी। सिर्फ वज़न कम करने के अलावा ग्रीन टी हमारी सारी बीमारियों को भी ठीक करने में फ़ायदेमंद हो सकती है, जैसे कि अर्थराइटिस, शुगर और कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी। इसके अलावा ग्रीन टी हमारे स्किन और बालों के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है, इसलिए कोशिश करें कि कम से कम दिन में दो बार खाली पेट ग्रीन टी ज़रूर ले। इसके अलावा दोस्तों, रोज़ाना ज़्यादा पानी भी पिए।
नंबर टू, छोटी प्लेट में खाना खाएँ। दोस्तों, ये तरीका अपनाकर भी आप आसानी से अपना वज़न कम कर सकते हैं। इसके लिए आप अपनी रसोई में से सारे बड़े बर्तनों को अंदर रख लें और छोटे प्लेट, चम्मच और कटोरी बाहर निकाल लें। अगर आपके पास छोटे बर्तन नहीं है तो आप कुछ छोटे बर्तन बाज़ार से खरीद लाएँ। अब आप जो भी खाना खाएँगे वो आपको इन्हीं छोटे बर्तनों में खाना है। इससे आपको अपना मनपसंद खाना छोड़ना भी नहीं पड़ेगा और ना ही अपने खाने में कुछ कम करना पड़ेगा और आप कैलोरीज भी कम ले रहे होंगे। इस तरीके का इस्तेमाल करके भी आप अपना वज़न कम कर सकते हैं और साथ ही कोशिश करें कि आप खाना सिर्फ़ एक ही बार लें। ऐसा ना हो कि आप बार बार खाना लेके खाते रहे, क्योंकि बार बार खाना लेने से आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा कैलोरीज आएँगी, जिससे आपका वज़न कम होने के बजाय तेज़ी से बढ़ेगा। इसलिए आप अपनी छोटी प्लेट में सिर्फ़ एक ही बार खाना लें और साथ ही आप खाना खाने से पहले थोड़े फल, सैलेड या फिर सूप ले लें, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा फाइबर होता है जिससे वज़न नहीं बढ़ता और साथ ही पेट भी ज़्यादा देर तक भरा रहता है। नंबर तीन, खाने में मीठा या तला हुआ ना खाएँ। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि लोग खाने में मीठी चीज़ें खाना काफ़ी पसंद करते हैं, खासकर खाना खाने के बाद, जबकि ज़्यादा मीठा खाने से वज़न बढ़ता है। इसलिए वज़न कम करने के लिए ज़रूरी है कि आप खाने में कम ही चीनी लें। इसके अलावा आपको ऐसी चीज़ें भी कम लेनी चाहिए जिसमें चीनी की मात्रा ज़्यादा हो, जैसे कि चाय, कॉफ़ी, मिठाइयाँ, चॉकलेट्स, बिस्किट, कुकीज़। आपको इन सभी चीज़ों को काफ़ी कम मात्रा में लेना है और खाने के बाद तो मीठा बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि खाने में वैसे ही कैलोरीज होती है और उसके बाद मीठा खा लेने से कैलोरीज काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे शरीर में फैट इकट्ठा हो जाता है। और इस बात का भी ध्यान रखें कि मीठा खाने के बाद एकदम से सोने ना जाएँ, कम से कम तीन घंटे के बाद ही सोने जाएँ। और आप चाहे तो मीठे में गुड़ ले सकते हैं, क्योंकि चीनी के बजाय गुड़ सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है और इसमें कैलोरीज भी कम होती है। तो दोस्तों, आप आज से ही इस आदत को आजमाएँ और खाने में मीठा कम खाएँ और इसके बजाय हेल्दी चीज़ें ज़्यादा शामिल करें। इसके अलावा खाने में तली हुई और बाहर की चीज़ें भी ना लें। कोशिश करें कि आप जो भी खाएँ वो घर पर ही अपने आप बनाकर खाएँ और अपने घर से भी सभी जंक फ़ूड या पैकेट वाली चीज़ें बिल्कुल बाहर निकाल दें, क्योंकि अगर वो आपको दिखेंगी तो आपको उनको खाने का मन करेगा और आप खुद को रोक नहीं पाएँगे। तो, तो दोस्तों, इन सब चीज़ों का ध्यान रखकर भी आप अपने शरीर से फैट को कम कर सकते हैं। नंबर चार, हमेशा अच्छे से चबा चबा कर खाएँ। जी हाँ दोस्तों, एक रिसर्च में इस बात को माना गया है कि अगर आप अपने खाने के हर टुकड़े को ज़्यादा बार चबा कर खाते हैं तो वो पेट में जाने से पहले ही काफ़ी मुलायम हो जाता है और फिर जब वो पेट में जाता है तो उसके बाद वो आसानी से पच भी जाता है। जबकि अगर आप खाने को ज़्यादा चबाए बिना खा लेते हैं तो वो पेट में जाने के बाद पचने में ज़्यादा टाइम लेता है और एक जगह पर पड़े पड़े वो खाना सड़कर फैट बनने लगता है। इसके बजाय अगर आप ज़्यादा चबा चबा कर खाएँगे तो उससे आपके दांतों और मुँह की भी अच्छी एक्सरसाइज होती है और आपको खाने में ज़्यादा समय लगता है, जिससे आपका पेट भी कम ही टाइम में भर जाता है और आप खाना कम खाते हैं। अक्सर देखा जाता है कि लोग काम के चक्कर में या समय की कमी होने की वजह से अपना खाना काफ़ी जल्दी जल्दी खा लेते हैं। ऐसे में ना सिर्फ़ खाने को पचने में समय लगता है, बल्कि वो ज़्यादा खाना भी खा लेते हैं। इसलिए खाने को कभी भी हड़बड़ी में ना खाएँ। तो दोस्तों, ये थी कुछ आसान tips जिनको अपनाकर आप आसानी से बिना किसी मेहनत किए अपना वज़न कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आप इन सभी tips को ज़रूर फॉलो करेंगे और साथ ही हमें अपनी राय comment करके ज़रूर बताएँगे। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे और आप ऐसे ही और भी एंटरटेनिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल Gyani-Ji Health को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़े सभी अपडेट्स मिलते रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।